ये वीडियो एक introductory tutorial login वीडियो है Cisco Academy के लिए तो उसमें सबसे पहले हम जो है browser window में जाके search tab में Cisco की website netacad.com mention करेंगे और इस website को open होने के बाद हम यहां से login की tab में जाएंगे login से login करेंगे login window में सबसे पहले यहां पर अपना username और email address आपने एंटर करना है तो इस tutorial वीडियो के लिए हमने एक guest login या एक test login यहां पर बनाया हुआ है उसको हम एंटर करते है और उसके बाद हम यहां पर password अपना जो है वो एंटर करेंगे तो यह हमें हमारी main window की तरफ ले जाएगा जो learning tab है Cisco की यहां पर आपको आपका course शो हो रहा होगा आपको academic का name डिस्प्ले होगा यहां से हम फिर launch course पर क्लिक करेंगे course content को access करने के लिए यह माँ पास course window आ गई अगर आपने course content को access करना है उसके लिए हम start course पर क्लिक करेंगे तो माँ पास एक new tab open होगी इसमें माँ पास यह सारे course content available है आपने start करना है आप introduction की tab पर क्लिक करेंगे और यहां से आपके पास course access आ जाजेगी जो आपको further guide करते रहेंगे कि आपने next करना है तो आपके पास next slide आ जाजेगी यहां से आप सारा course material रीट कर लेंगे इसके बाद आपके पास आता है course end के exams और course feedback उसके लिए हम यह assignment की टैब के उपर क्लिक करेंगे यहां से हमारे पास यह दोनों options आती है end of course feedback की और end of course assessment की यह दोनों assessments compulsory है to get Cisco certificate ठीक है तो यह basically एक tutorial है आपका आपने अपने get connect के course को किस तरीके से access करना है आपे